हरिद्वार में श्री पंचदशनाम जूना अखाड़े की पहल से पिछले कुछ सालों से बंद पड़ी पौराणिक छड़ी यात्रा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। 12 अक्टूबर को हरिद्वार के माया देवी मंदिर से रवाना हुई ये यात्रा 22 दिन तक उत्तराखंड भ्रमण के बाद हरिद्वार लौटी। जिला प्रशासन द्वारा हरिद्वार में इस यात्रा का जोरदार और भव्य स्वागत किया गया। यात्रा के स्वागत में हरिद्वार के चंडीघाट पर जिला प्रशासन से जिला अधिकारी, एसडीएम, पुलिस कप्तान, सीओ सिटी के साथ तमाम अधिकारीगण और स्थानीय लोग मौजूद रहे। बता दें कि 1100 सालों पुरानी ये पौराणिक छड़ी यात्रा एक बार फिर से जूना अखाड़े के प्रयासों से शुरू की गई। हरिद्वार के माया मंदिर से शुरू हुई ये यात्रा 22 दिनों बाद उत्तराखंड के चारों धाम, पौराणिक स्थलों, मठ मंदिरों का भ्रमण कर दोबारा हरिद्वार पहुंची।
इसके सबके सहयोग से ये यात्रा संपन्न हुई। यात्रा मेरी नहीं थी, यात्रा लोगों की थी, तीर्थों की थी और वो यात्रा कराया गया। इसका मेन उद्देश्य इतनी है, लोगों को, जो लोगों के पास अर्थ नहीं है, खाने का साधन नहीं है, वो यात्रा करना चाहते हैं। तो ये यात्रा का उद्देश्य पहले भी यही था, हजार वर्ष पहले, कि जनमानस को यात्रा कराई जा सके। इसलिए हमारी परंपरा साथ में भोजन, तमाम व्यवस्थाएं, जो लोग आगे से जाएंगे, जो सरकार सहयोग करे, करेगी, और नहीं तो उनको जनमानस को हम अपने छड़ी के माध्यम से वो यात्रा कराएंगे, चाहे वो भारत के किसी राज्य में हो, विश्व में किसी गांव में बसते हो, उससे मतलब नहीं।
आपको बता दें कि इस यात्रा को 12 अक्टूबर को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने माया देवी मंदिर में हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था। उस दौरान मुख्यमंत्री ने यात्रा के लिए हर संभव मदद के साथ ही अगले साल बड़ी धूमधाम के साथ इस यात्रा की शुरुआत करने की घोषणा भी की थी। यात्रा में जूना अखाड़े के प्रमुख, अखाड़ा परिषद के महामंत्री, जूना अखाड़े के अंतर्राष्ट्रीय सभापति समेत कई साधु संत मौजूद रहे। पंजाब केसरी टीवी के लिए हरिद्वार से सतीश गुजराल की रिपोर्ट।